भाई इस क्वेश्चन को लगाओ, एग्जाम्पल नंबर 14, Gravitation का ये क्वेश्चन है। आप लोग लगा भी रहे होगे मेरे साथ साथ, मैंने बहुत सारे क्वेश्चन करा रखे हैं, एक ही प्लेलिस्ट के अंदर सारे क्वेश्चन पड़े हुए हैं, प्लेलिस्ट जाकर देख लिया करो। अगर किसी को प्लेलिस्ट का लिंक ना मिले या प्लेलिस्ट ना मिले, बहुत सारी प्लेलिस्ट है, तो मुझसे लिंक मांग, मांग लिया करो, मैं आपको लिंक दे दूंगा। क्वेश्चन कह रहा है एग्जाम्पल नंबर 14 के अंदर कि एक आदमी है, वो जंप मार सकता है 1.5 मीटर high on the earth. यहाँ पर अर्थ पर, ज़मीन पर ज़्यादा से ज़्यादा ऐसा मान लीजिएगा कि 1.5 मीटर का जंप लगा सकता है। हमसे कह रहा है calculate the approximate height he might be able to jump, मतलब एक अप्रोक्सीमेट हाइट बताओ जिसको वो जंप कर सके, लेकिन एक ऐसे प्लेनेट पर जिसकी डेंसिटी जो है वो 1 क्वार्टर है, 1 quarter that of the earth, earth के मुकाबले जिसकी डेंसिटी 1 क्वार्टर है एंड जिसकी रेडियस जो है वो 1/3 है अर्थ के मुकाबले। तो कैसे लगाएंगे इसको, आप ये देख लो। सबसे पहले सॉल्यूशन लिख करके क्या क्या दे रखा है आपको, क्या क्या दे रखा है, क्या क्या दे रखा है, वही देखो आपको क्या क्या दे रखा है। आपको दे रखा है कि वही जो हाइट है जंपिंग की वो 1.5 मीटर है अर्थ पर, ठीक है, अर्थ पर। तो जो प्लेनेट है उस प्लेनेट की अपनी खुद की जो डेंसिटी है जिसको आप रो डैश कहोगे वो 1 क्वार्टर है किसका, डेंसिटी ऑफ अर्थ का। साथ में रेडियस जो है उसकी रेडियस आप आर डैश कहोगे वो 1/3 है रेडियस ऑफ अर्थ का, ठीक है। ये तीनों बातें हो गई। आपसे पूछना क्या चाह रहा है, आपसे पूछना चाह रहा है कि बताओ वो कितना जंप लगाएगा। तो पहली बात डेंसिटी के थ्रू आप ये देखोगे कि कितना ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होगा उस प्लेनेट पर अर्थ के मुकाबले। तो आपको पता है जी जो होता है इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी वो होता है 4/3 पाई आर रो जी, क्लियर है। वो पाई आर रो जी, जी कैपिटल है, पाई आर रो जी, ठीक है भाई। अगर मैं उस प्लेनेट की बात करूंगा तो मैं जी डैश कहूंगा, 4/3 ऐसे रहने दूंगा, पाई भी आर डैश भी रो डैश और जी ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से आप जी डैश अपॉन जी जब निकालोगे तो जी डैश की वैल्यू कितनी है, 4/3 पाई आर डैश रो डैश जी, और यहाँ से हो जाएगा 4/3 पाई आर रो जी। तो ये आप देखोगे इससे ये कट गया और, अ, जी से जी कट गया, तो आपके पास बचा क्या, G dash upon G is equal to आपके पास यहाँ से वैल्यू आ जाएगी आर डैश रो डैश और नीचे से आर रो। बड़ा सिंपल सा बन गया। आर डैश कितना है, 1/3 है, 1/3 है आर का। रो डैश कितना है, 1/4 है रो का। नीचे रो और आर चल ही रहा है, तो आर से आर कटा, रो से रो कटा, तो G dash upon G is equal to आ जाएगा 1/12।
और यहाँ से जी डैश की वैल्यू निकालोगे तो जी डिवाइडेड बाई ट्वेल्व ही आ जाएगा। तो मतलब उस प्लेनेट का अपना खुद का जो ग्रेविटेशनल एक्सीलरेशन है वो अर्थ के मुकाबले वन बाई ट्वेल्व है, बहुत कम है। कहने की बात यह है कि मैं ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कैलकुलेट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मान लेते हैं कि मैं किसी पर्टिकुलर एनर्जी से ऊपर को जंप लगाया, तो जिस एनर्जी से मैं जंप लगाऊँगा वो energy as a potential energy store हो जाएगी और वो मुझे किसी हाइट तक लेकर चली जाएगी, और हाइट की वैल्यू दे रही है 1.5। अब मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे जो है किसी पर्टिकुलर प्लेनेट पर उसी एनर्जी से जंप लगाना, तो जब उसी एनर्जी से जंप लगाऊँगा तो फिर ये जरूरी हो गया कि वहाँ का मुझे ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पता हो, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है एम जी एच, तो वहाँ पर जी का बहुत बड़ा रोल होता, क्योंकि मेरी जो एनर्जी है वो as a potential energy store होगी और पोटेंशियल एनर्जी के अंदर जी आता है, इसलिए मुझे जी की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ गई। तो मैं ये कह रहा हूँ कि आदमी जो है, आदमी जो है उसी एनर्जी से जंप लगा रहा है जिस एनर्जी से वो अर्थ पर जंप लगा रहा था। तो आप ये कह सकते हैं कि एनर्जी, या आप ये कह सकते हैं energy, potential energy of man will be same for both planet. तो उसके हिसाब से क्या कहोगे, तो एम जी एच तो अर्थ पर हो गई और M G dash H dash ये उस प्लेनेट पर हो जाएगी। तो M G dash H dash इधर लिख लो, M G dash H dash is equal to M G H ये अर्थ पर हो गई, तो एम से तो एम कट गया, जी डैश की वैल्यू कितनी निकली है, जी बाई ट्वेल्व, और एच डैश ये तो आपको चाहिए, जी ऐसे रहेगा और एच की वैल्यू आपको 1.5 मीटर दे रखी, तो जी से जी कट गया, एच डैश कैलकुलेट करना है तो जो डिवाइड वाला वो मल्टीप्लाई में चला जाएगा, 1.5 की मल्टीप्लाई किससे हो जाएगी, 12 से, तो 12 का जो है लगभग डेढ़ गुना, तो 12 का डेढ़ गुना करोगे तो 12 और 6 18 हो जाएगा, तो H dash is equal to अट्ठारह। बताऊं कैसे हो गया डेढ़ गुना, देखो 12 का डेढ़ गुना का मतलब 1 का मतलब है तो 12 तो खुद रहेगा, आधे का मतलब यह है कि 12 का आधा और करो, तो 12 का आधा करोगे 6, तो 12 प्लस 6 कितना होगा 18, तो 18 मीटर की हाइट तक वो जंप लगा सकता है वो उस प्लेनेट पर जिस प्लेनेट का हमसे जिक्र कर रहा है। तो मुझे लगता है कि ये भी आप लोगों के लिए थोड़ा सा आसान क्वेश्चन था, आसान था नहीं, बना दिया मैंने, तो ऐसे ही सारे क्वेश्चन बना देता हूँ आपके लिए आसान। तो आप आइएगा श्रीमान अपने चैनल पर, चैनल का नाम है प्रिपरेशन अड्डा academy की, यहाँ पर आपको नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के सारे फिजिक्स के न्यूमेरिकल देखने के लिए मिल जाते हैं। Thank you.